सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Technical with Alok में। दोस्तों ये हमारी सीरीज चल रही है Top-20 classes की, जो आपकी क्लास फर्स्ट है। दोस्तों आपके जितने भी एग्जाम होते हैं गवर्नमेंट सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर, उसके लिए ये महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है। अगर आप चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ आप हमें फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चलिए बढ़ते हैं अपने प्रश्न की ओर। दोस्तों ये हमारा क्लास फर्स्ट का पहला प्रश्न है, सही आकार के लिए एक ड्रिल छेद परिष्करण का संचालन ज्ञात है। दोस्तों ऑप्शन ए हमारी है रीमिंग, ऑप्शन बी है काउंटर सिंक, ऑप्शन सी है काउंटर बोरिंग, ऑप्शन डी हमारा स्पॉट फेसिंग। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए क्या होगा, रीमिंग। दोस्तों रीमिंग से हम क्या करते हैं, जो पहले से ड्रिल किए हुए होल को हम हमें अति परिशुद्ध मात्रा में फिनिशिंग करना है तो हम किस ऑपरेशन से फिनिशिंग करेंगे, तो रीमिंग माध्यम से हम फिनिशिंग करेंगे। दोस्तों अगर यही आपसे पूछ ले कि रीमर का मटेरियल क्या होता है, यानी रीमर किस मटेरियल से बना होता है, तो दोस्तों जो हमारा रीमर बना होता है वो हाई कार्बन स्टील से बना होता है और हाई स्पीड स्टील से बना होता है। क्या हमारा जो होता है रीमर। नेक्स्ट है दोस्तों, देखिए इसी में आपका दिया है काउंटर सिंक। काउंटर सिंक का प्रयोग हम कब करेंगे दोस्तों, अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि छेद के सिरे को बेवलिंग करने की क्रिया को हम क्या कहते हैं, किसी छेद के सिरे को हमें बेवलिंग करना है, उसकी क्रिया जो हम करते हैं दोस्तों वो काउंटर सिंक करते हैं। यही आपसे पूछ ले कि होल को कुछ गहराई तक बड़ा करना है, दोस्तों होल को कुछ गहराई तक बड़ा करने के लिए हम काउंटर बोरिंग ऑपरेशन करते हैं। कौन सा ऑपरेशन करते हैं दोस्तों, काउंटर बोरिंग। नेक्स्ट हमारा इसमें स्पॉट फेसिंग। दोस्तों अगर आपसे पूछ ले स्पॉट फेसिंग का ऑपरेशन हम कब करते हैं, तो दोस्तों स्पॉट फेसिंग ऑपरेशन हम ढलाई किए हुए जाब के फेस को समतल बनाने के लिए स्पॉट फेसिंग का उपयोग हम करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दोस्तों दो नंबर का, निम्नलिखित सामग्री की एक समानता बेयरिंग के लिए प्रयोग किया जाता है। दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि बेयरिंग, बेयरिंग हमारा किस मटेरियल का बना होता है, तो ऑप्शन ए है स्टील, ऑप्शन बी है गन मेटल, ऑप्शन सी है दोस्तों हमारा जिंक, ऑप्शन डी है हमारा एल्युमिनियम। तो दोस्तों जो हमारी बेयरिंग बनी होती है वो गन मेटल की बनी होती है। किस मेटल की बनी होती है, गन मेटल की। अगर यही आपसे पूछ ले बेयरिंग का कार्य क्या है, बेयरिंग का कार्य क्या है, दोस्तों बेयरिंग जो हमारी होती है वो घर्षण को कम करने के लिए बेयरिंग का उपयोग हम करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों हमारा है तीन नंबर का, रेजिस्टेंस को किस मापक यंत्र से मापते हैं? दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारा रेजिस्टेंस होता है उसको हम किस मापक यंत्र से मापते हैं, तो ऑप्शन ए हमारा है दोस्तों ओम मीटर, ऑप्शन बी हमारा वाट मीटर, ऑप्शन सी हमारा P F meter, option D हमारा है फ्रीक्वेंसी। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए क्या होगा, ओम मीटर। दोस्तों हम रेजिस्टेंस को ओम मीटर से मापते हैं। नेक्स्ट है हमारा चार नंबर का प्रश्न, एम्पियर क्या नापने की इकाई है? दोस्तों एम्पियर से हम क्या मापते हैं, तो हमारा ऑप्शन ए है करंट, ऑप्शन बी है दबाव, ऑप्शन सी है रेजिस्टेंस, ऑप्शन डी हमारा है घनत्व। दोस्तों जो हम एम्पियर से मापते हैं क्या मापते हैं, करंट को मापते हैं। इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है कीलक। कीलक यानी दोस्तों हम कील, कीलक को क्या बोलते हैं, रिवेट बोलते हैं। कीलक छेद के केंद्रों के बीच न्यूनतम दूरी होनी चाहिए। दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारे रिवेट के छेद होते हैं उनके केंद्रों के बीच न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए, यानी जो एक मान लीजिए यहाँ है एक यहाँ है, इसकी जो न्यूनतम दूरी है कितनी होनी चाहिए हमको ये बताना है। तो ऑप्शन ए है दोस्तों 2.5 डी, ऑप्शन बी है 1.5 डी, ऑप्शन सी है 3 डी, ऑप्शन डी है दोस्तों हमारा हॉल के बराबर। तो जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों हमारा ऑप्शन बी क्या होगा, 1.5 डी। जो हमारे छेद के केंद्र की न्यूनतम दूरी होती है दोस्तों वो हमारी कौन सी कितनी होती है, 1.5 डी होनी चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है छः नंबर का, हैमर के आई होल में वेज लगाई जाती है। दोस्तों हमसे पूछा जा रहा है कि हैमर के हाई आई होल में जो वेज लगाई जाती है वो क्यों लगाई जाती है, तो ऑप्शन ए है भार के लिए, ऑप्शन बी है ताकत के लिए, ऑप्शन सी है केंद्र के लिए, ऑप्शन डी हमारा है कोई नहीं। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए भार के लिए। जो हैमर के आई होल में हम वेज लगाते हैं वो भार के लिए लगाते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए होगा। दोस्तों अगर यही आपसे हैमर का मटेरियल पूछ ले कि हैमर किस मटेरियल का बना होता है, दोस्तों जो हमारा हैमर बना होता है वो हाई कार्बन स्टील का बना होता है और कास्ट आयरन का बना होता है। कितना का बना होता है? हाई कार्बन स्टील और कास्ट आयरन का बना होता है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है सात नंबर का, फिलिप्स स्क्रू को खोलने कसने के लिए किस स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग करते हैं? हमारा एक फिलिप्स स्क्रू है, उसको हमें खोलना है और कसना है, तो कौन से स्क्रू ड्राइवर का उपयोग हम करते हैं, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो हमारा ऑप्शन ए है Phillips screw driver, option B है offset screw driver, option C है ratchet screw driver, option D हमारा है हैवी ड्यूटी स्क्रू ड्राइवर। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए क्या होगा, फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर। देखिए आपको कुछ नाम से भी मैच होता है। देखिए इसमें लिखा है फिलिप्स स्क्रू को खोलने के लिए, तो हम फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर का उपयोग करते हैं फिलिप्स स्क्रू को खोलने या कसने के लिए। दोस्तों अगर आपसे पूछ ले कि स्क्रू ड्राइवर किस मटेरियल का बना होता है, दोस्तों हमारा जो स्क्रू ड्राइवर होता है वो हाई कार्बन स्टील से और एलॉय स्टील से बना होता है। किससे बना होता है? हाई कार्बन स्टील और एलॉय स्टील से बना होता है। यही आपसे पूछ ले कि स्क्रू ड्राइवर का साइज, स्क्रू ड्राइवर का साइज हम कैसे लेते हैं, अक्सर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो दोस्तों जो स्क्रू ड्राइवर का साइज हम लेंगे उसकी सैंक की लंबाई से और टीप की चौड़ाई से। क्या उसकी जो सैंक होती है उसकी लंबाई से और उसकी टीप की चौड़ाई से हम स्क्रू ड्राइवर का साइज लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दोस्तों आठ नंबर का, किस प्लायर का प्रयोग इलेक्ट्रीशियन विभाग में किया जाता है? दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारा इलेक्ट्रीशियन का कार्य होता है, इलेक्ट्रीशियन विभाग में किस प्लायर का उपयोग हम करते हैं। तो ऑप्शन ए दोस्तों हमारा डायगोनल प्लायर, ऑप्शन बी है side cutting plier, option C है long nose plier, option D हमारा है गैस प्लायर। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए डायगोनल प्लायर, जो इलेक्ट्रीशियन विभाग में हम डायगोनल प्लायर का उपयोग करते हैं। दोस्तों अगर आपसे प्लायर का मटेरियल पूछ ले कि प्लायर किस मटेरियल का बना होता है, तो दोस्तों जो हमारा प्लायर होता है वो कास्ट स्टील से बना होता है। किस किस से बना होता है? कास्ट स्टील से। अगर आपसे प्लायर का साइज पूछ ले प्लायर किस साइज में मिलता है, तो हमारा दोस्तों डेढ़ सौ से दो सौ तीस एम एम तक। क्या प्लायर जो हमारा होता है वो डेढ़ सौ से दो सौ तीस एम एम तक मिलता है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दोस्तों नौ नंबर का, रेती। रेती को हम क्या बोलते हैं? फाइल। रेती का कौन सा भाग हार्ड एवं टेम्पर किया जाता है? दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारी फाइल होती है उसका कौन सा भाग हार्ड एवं टेम्पर हम करते हैं। तो ऑप्शन ए है पॉइंट से हील तक, ऑप्शन बी है फेस पर, ऑप्शन सी है रेती की पूरी लंबाई, ऑप्शन डी हमारा टैंक को छोड़कर। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी टैंक को छोड़कर। जो हमारी दोस्तों फाइल होती है उसकी टैंक को हम छोड़ के उसके जितने भी और भाग होते हैं उसको हार्ड और टेम्पर हम करते हैं। दोस्तों अगर फाइल का मेटल आपसे पूछ ले कि फाइल किस मटेरियल का बना होता है, तो हमारा जो फाइल का मटेरियल होता है वो होता है हाई कार्बन स्टील। किसका होता है? हाई कार्बन स्टील का। अगर फाइल का आपसे लंबाई पूछ ले कि फाइल <clears throat> कितने लंबाई में पाई जाती है, तो हमारा दोस्तों डेढ़ सौ से साढ़े चार सौ एम एम तक जो हमारी फाइल होती है वो डेढ़ सौ से साढ़े चार सौ एम एम तक पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों हमारा दस नंबर का, सेंटर सुराख वाले जाब को टर्न करने के लिए कौन सी युक्ति का प्रयोग होती है? जो हमारे सेंटर सुराख वाले दोस्तों जॉब होते हैं उन्हें हमें टर्न करना है, तो कौन सी युक्ति का प्रयोग हम करेंगे? तो option A mandrel, option B है टेल स्टॉक, ऑप्शन सी है जॉ चक, ऑप्शन डी हमारा है एंगल प्लेट। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, क्या होगा? मेंड्रल। सेंटर सुराख वाले जाब को टर्न करने के लिए हम मेंड्रल का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों हमारा है ग्यारह नंबर का, लेथ सेंटर की नोज का कोण कितने डिग्री का होता है? दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारे लेथ सेंटर होते हैं उसकी नोज, उसकी नोज का कोण कितने डिग्री का होता है? तो ऑप्शन ए है पंद्रह डिग्री, ऑप्शन बी है तीस डिग्री, ऑप्शन सी है साठ डिग्री, ऑप्शन डी है दोस्तों नब्बे डिग्री। तो जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, क्या? साठ डिग्री। जो हमारे सेंटर लेथ सेंटर का जो नोज होता है उसका कोण होता है कितना? साठ डिग्री। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों हमारा है बारह नंबर का, मेंड्रिल किस धातु का बना होता है? दोस्तों जो हमारा मेंड्रल होता है वो कौन सी धातु का बना होता है? तो ऑप्शन ए है कास्ट आयरन, ऑप्शन बी है माइल्ड स्टील, ऑप्शन सी है कास्ट स्टील, ऑप्शन डी हमारा है हाई कार्बन स्टील। जो हमारा मेंड्रल होता है दोस्तों वो हाई कार्बन स्टील का बना होता है। इसका जो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, क्या होगा? High carbon steel. नेक्स्ट प्रश्न हमारा तेरह नंबर का, एक टूल द्वारा धातु की आसानी से मशीनिंग करने को कहते हैं। दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है एक हमारा टूल है उसको हम आसानी से मशीनिंग करते हैं, उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है धातु को हटाने की दर, ऑप्शन बी है सरफेस फिनिश की दर, ऑप्शन सी है मशीन एबिलिटी, ऑप्शन डी है हाई एबिलिटी। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी मशीन एबिलिटी। एक टूल द्वारा धातु की आसानी से मशीनिंग करने को हम क्या बोलते हैं? Machine ability. नेक्स्ट प्रश्न हमारा चौदह नंबर का, कोण, कोण यानी एंगल, एंगल प्लेट का एंगल होता है। दोस्तों जो हमारा एंगल प्लेट होता है उसका हमें बताना है कि जो उसका कोण होता है वो कितने डिग्री का होता है। तो ऑप्शन ए तीस डिग्री, ऑप्शन बी है साठ डिग्री, ऑप्शन सी है पैंतालीस डिग्री, ऑप्शन डी है नब्बे डिग्री। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, क्या होगा? नब्बे डिग्री। एंगल प्लेट का जो हमारा कोण होता है वो नब्बे डिग्री का होता है। अगर आपसे एंगल प्लेट का मटेरियल पूछ ले कि एंगल प्लेट किस मटेरियल का बना होता है, दोस्तों वो बना होता है क्लोज ग्रेन कास्ट आयरन। किसका बना होता है दोस्तों? क्लोज ग्रेन कास्ट आयरन का बना होता है। दोस्तों देखिए जो हमारा एंगल प्लेट का जो ग्रेड होता है, आप एंगल प्लेट और भी ब्लॉक में कंफ्यूज जाते हैं जो उसका जब आपसे ग्रेड पूछा जाता है, तो जो हमारा एंगल प्लेट का ग्रेड होता है एक और दो होता है। एंगल प्लेट हमारा ग्रेड एक और दो में पाई जाती है। अगर आपसे भी ब्लॉक का पूछ ले ग्रेड तो ए और बी होता है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा पंद्रह नंबर का, एंगल प्लेट का साइज लिया जाता है। दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है जो हमारा एंगल प्लेट है उसका साइज हम कैसे लेते हैं। ऑप्शन ए नंबर से, ऑप्शन बी है मोटाई से, ऑप्शन सी चौड़ाई से, ऑप्शन डी हमारा कोई नहीं। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, क्या होगा? नंबर से। एंगल प्लेट का जो हम साइज लेते हैं वो उसके नंबर से लेते हैं। किससे लेते हैं दोस्तों? नंबर से लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है सोलह नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सी मशीन फ्लाई कटर का उपयोग करते हैं? दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सी मशीन है जिसमें हम फ्लाई कटर का उपयोग करते हैं। ऑप्शन ए है फ्लाई कटर, ऑप्शन बी है प्लेनर, ऑप्शन सी हमारा शेपर, ऑप्शन डी हमारा लेथ मशीन, ऑप्शन ई हमारा मिलिंग मशीन। दोस्तों जो हम फ्लाइंग कटर का उपयोग करते हैं, ऑप्शन ई इसका राइट आंसर होगा मिलिंग मशीन। हम मिलिंग मशीन में फ्लाइंग कटर का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा सत्रह नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा मशीन टूल नहीं है? आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित इसमें से कौन सा मशीन का टूल नहीं है। तो option A shaper, option B हमारा ड्रिल मशीन, ऑप्शन सी है फोर लिफ्ट, ऑप्शन डी हमारा ग्राइंडिंग मशीन। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी क्या होगा? फोर लिफ्ट, क्योंकि फोर लिफ्ट से हम किसी वस्तु को एक दूसरे स्थान पर ले जाने या लाने के लिए उपयोग में करते हैं, इसलिए ये हमारा मशीन टूल नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न हमारा दोस्तों अठारह नंबर का, रेसिप्रोकेटिंग प्रकार के मशीन टूल द्वारा सपाट सतह उत्पन्न करना कहलाती है। आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारे रेसिप्रोकेटिंग प्रकार के मशीन टूल होते हैं उनसे जो हम सपाट सतह उत्पन्न करते हैं उसको क्या बोलते हैं। ऑप्शन ए है लेथ, ऑप्शन बी है ड्रिल, ऑप्शन सी है शेपर, ऑप्शन डी है मिलिंग। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी क्या होगा, शेपर। शेपर के माध्यम से हम सपाट सपा, सपाट सतह को उत्पन्न कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा उन्नीस नंबर का, एंगल प्लेट में रिप्स बने होते हैं। दोस्तों आप एंगल प्लेट देखें तो उसमें कुछ ऐसे रिप्स बने होते हैं, वो क्यों बने होते हैं आपसे पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन ए है जॉब को पकड़ने के लिए, ऑप्शन बी है जॉब को सहारा देने के लिए, ऑप्शन सी है एंगल प्लेट को टूटने से बचाने के लिए, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी क्या है, एंगल प्लेट को टूटने से बचाने के लिए। एंगल प्लेट में जो हमारे रिप्स होते हैं वो एंगल प्लेट को टूटने से बचाने के लिए होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है बीस नंबर का, एंगल प्लेट ग्रेड में पाई जाती है। दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारा एंगल प्लेट है वो कौन से ग्रेड में पाया जाता है। तो ऑप्शन ए है ग्रेड एक, ग्रेड दो, ऑप्शन बी है ग्रेड दो, ग्रेड तीन, ऑप्शन सी है ग्रेड ए और ग्रेड बी, ऑप्शन डी है कोई नहीं। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए ग्रेड एक और ग्रेड दो। हमारे जो एंगल प्लेट पाए जाते हैं वो ग्रेड ए और ग्रेड दो में पाए जाते हैं। अगर ये आपसे पूछ ले भी ब्लॉक कि भी ब्लॉक का ग्रेड बताइए, दोस्तों हमारा जो भी ब्लॉक का ग्रेड होता है ए और बी होता है। भी ब्लॉक हमारा ग्रेड ए और ग्रेड बी में पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों हमारा इक्कीस नंबर का, एंगल प्लेट में आयतकार नालियां कटी होती हैं। आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारा एंगल प्लेट होता है उसमें आयतकार नालियां कटी होती है वो क्यों कटी होती हैं। तो ऑप्शन ए एंगल प्लेट को टूटने से बचाने के लिए, ऑप्शन बी है बोल्ट को स्थान देने के लिए, ऑप्शन सी है जॉब को सहारा देने के लिए, ऑप्शन डी हमारा है इनमें से कोई नहीं। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी बोल्ट को स्थान देने के लिए। एंगल प्लेट में जो आयतकार नालियाँ कटी होती हैं दोस्तों, वो बोल्ट को स्थान देने के लिए कटी होती हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा बाईस नंबर का, एंगल प्लेट का प्रयोग क्या है? आपसे पूछा जा रहा है कि जो हम एंगल प्लेट हमारा होता है उसका उपयोग यानी प्रयोग हम क्या करते हैं, क्यों करते हैं? तो ऑप्शन ए मार्किंग के लिए, ऑप्शन बी है पंचिंग के लिए, ऑप्शन सी है मार्किंग करते समय जॉब को सहारा देने के लिए, ऑप्शन डी हमारा इनमें से कोई नहीं। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी मार्किंग करते समय जॉब को सहारा देने के लिए। आपसे अक्सर प्रश्न पूछ लेता है कि मार्किंग करते समय जॉब को सहारा देने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? तो दोस्तों किसका उपयोग करते हैं? एंगल प्लेट का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा तेईस नंबर का, एंगल प्लेट किस धातु के बनाए जाते हैं? दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारे एंगल प्लेट होते हैं वो किस मेटल का बना होता है? तो option A cast iron, option B है mild steel, option C है कास्ट आयरन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए क्या होगा? कास्ट आयरन। एंगल प्लेट हमारा किस मटेरियल का बना होता है? तो हमारा एंगल प्लेट कास्ट आयरन का बना होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, टूल रूम में किस एंगल प्लेट का उपयोग करते हैं? दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि जो हमारा टूल रूम होता है उसमें किस एंगल प्लेट का उपयोग करते हैं? ऑप्शन ए ग्रेड ए एक, ऑप्शन बी ग्रेड दो, option C grade A, option D हमारा grade A and grade sorry grade एक और ग्रेड दो। दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए ग्रेड एक। जो हम टूल रूम में उपयोग करते हैं एंगल प्लेट वो कौन सी करते हैं? ग्रेड एक वाली करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न हमारा इस पार्ट का लास्ट प्रश्न दोस्तों, वर्कशॉप में किस एंगल प्लेट का प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन ए है ग्रेड एक, ऑप्शन बी है ग्रेड दो, ऑप्शन सी है ग्रेड ए, ऑप्शन डी हमारा ग्रेड एक और ग्रेड दो। जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों हमारा ऑप्शन बी क्या होगा? ग्रेड दो। अगर ये आपसे टूल रूम में पूछ ले तो हमारा ग्रेड एक होता है। जो हमारा ग्रेड एक का एंगल प्लेट होता है वो टूल रूम में उपयोग होता है, और जो ग्रेड दो का वो एंगल प्लेट होता है दोस्तों हमारा वो नॉर्मल यानी वर्कशॉप में उपयोग होता है। दोस्तों अगर आप चैनल पर नया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं।